Hey guys, welcome back to the new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे top three best flagship और अल्टीमेट स्मार्टफोनों के बारे में, जो कि आपको बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर देखने को मिल जाएंगे, जिनके अंदर आपको किसी फीचर को लेकर कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। ये फ़ोन अपनी ब्रांड वैल्यू के हिसाब से, अपने स्पेक्स के हिसाब से, अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी बेटर वैल्यू फॉर मनी है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट की वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और बात कर लेते हैं फर्स्ट फ़ोन के बारे में, जो कि रहने वाला वन प्लस की तरफ से one plus Nord C three lite five G. दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छी डिज़ाइन देखने को मिलेगी, फ़ोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 6.72 इंचेस का I P S L C display panel देखने को मिलेगा, जिसकी स्क्रीन को स्मूथ करेगा वन ट्वेंटी हज़ार का रिफ्रेश रेट, 680 नीट्स की पीक ब्राइटनेस, 87.1% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। डिस्प्ले के अंदर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है। चिपसेट के बारे में बात करें तो आपको ऑक्टा कोर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 5G का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। ऑक्सीजन ओ एस 13.1 का एक्सपेंस देखने को मिलेगा। साथ ही में आपको वेरिएंट के बारे में बात करें तो फ़ोन के अंदर आपको one hundred twenty eight G B plus eight G B RAM का बेसमेंट देखने को मिलेगा। U F S two point two type की स्टोरेज दी गई है। मेन कैमरा आपको ट्रिपल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा। रियर कैमरा 108 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी मेन कैमरे के अंदर। मेन कैमरे से आप ten eighty P by thirty P maximum video record कर पाओगे। सेल्फी कैमरा आपको सिंगल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का, 3.5 का जैक फ़ोन के अंदर दिया गया है। यूएसबी की बात करें तो आपको टाइप सी देखने को मिलेगी 2.0 विद OTG connect. Phone के अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। 5000 एम एच की बैटरी दी गई है, जो कि सपोर्ट करेगी 67 वाट फास्ट चार्जिंग को। 30 मिनट में आप इस फोन को 80% ईजिली चार्ज कर पाओगे। बात कर लेते हैं फ़ोन के एंटुटू स्कोर के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 4 लाख प्लस अराउंड एंटुटू स्कोर देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको बैक फ्रेम दोनों प्लास्टिक के देखने को मिलेंगे। गिलास की प्रोटेक्शन डिस्प्ले के अंदर है। 195 ग्राम का वेट है, 8.3 एम एम की थिकनेस है। तो दोस्तों आप इस फ़ोन को डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के सेकंड स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहने वाला है वीवो की तरफ से I Q G seven five G. दोस्तों इस फोन के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छी डिज़ाइन देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 6.38 इंचेस का AMOLED display panel देखने को मिलेगा, जो कि 90 हज़ार का रिफ्रेश रेट है। एच डी आर टेन प्लस की सपोर्ट, 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस, 84.1% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। डिस्प्ले के अंदर एस्कॉट एक्सजेनेशन ग्लास का प्रोडक्शन दिया गया है। चिपसेट के बारे में बात करें तो आपको ऑक्टा कोर का मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 का हाईली पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। फनटोच 13 का एक्सपेंस देखने को मिलेगा। साथ ही में आपको वेरिएंट के बारे में बात करें तो आपको one hundred twenty eight G B plus six G B RAM का बेसमेंट देखने को मिलेगा।
U F S two point two type की स्टोरेज दी गई है। मेन कैमरा आपको डुअल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा। रियर कैमरा 64 मेगापिक्सल का विद ओ एस के साथ, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी मेन कैमरे के अंदर। मेन कैमरे से आप four K by thirty maximum video record कर पाओगे। सेल्फी कैमरा आपको सिंगल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का, 3.5 का जैक फ़ोन के अंदर दिया गया है। यूएसबी की बात करें तो आपको टाइप सी देखने को मिलेगी 2.0 with O T C connect. Phone के अंदर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगर सेंसर देखने को मिलेगा। 4500 एम एच की बैटरी है जो कि सपोर्ट करेगी 44 वाट फास्ट चार्जिंग को। 25 मिनट में आप इस फोन को 50% ईजी चार्ज कर पाओगे। बात कर लेते हैं फ़ोन की कलर स्क्रीन के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको दो कलर स्क्रीन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट कलर जो देखने को मिलेगा नॉर्वे ब्लू, सेकंड जो मिलने वाला है पैसिफिक नाइट। अब बात कर लेते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 173 ग्राम का वेट देखने को मिलेगा, 7.8 एम एम की थिकनेस है। तो दोस्तों इस फ़ोन को आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन के बारे में जो कि रहने वाला लावा की तरफ से लावा अग्नि टू फाइव जी। दोस्तों इस फोन के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी फीचर देखने को मिलेंगे, काफ़ी अच्छी डिजाइन देखने को मिल जाएगी, काफ़ी अच्छा तगड़ा पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 6.78 इंचेस का AMOLED कर्व डिस्प्ले पैनल देखने को मिलेगा जो कि 1 मिलियन कलर के साथ आता है। 120 का रिफ्रेश रेट है, एच डी टेन प्लस की सपोर्ट, 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस, 90.5% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। बात कर लेते हैं चिपसेट के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको ऑक्टा कोर का मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का हाईली पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। बात कर लेते हैं वेरिएंट के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको two hundred fifty six G B plus eight G B RAM का बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा। मेन कैमरा आपको किट सेटअप के साथ देखने को मिलेगा। रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ, डुअल एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी मेन कैमरे के अंदर। मेन कैमरे से आप four K by thirty maximum video record कर पाओगे। सेल्फी कैमरा आपको सिंगल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का, 3.5 का जैक फोन के अंदर नहीं दिया गया है। यूएसबी की बात करें तो आपको टाइप सी देखने को मिलेगी 2.0 with O T C connect. Phone के अंदर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगर सेंसर देखने को मिलेगा। 4700 एम एच की बैटरी है जो कि सपोर्ट करेगी 68 वाट फास्ट चार्जिंग को। 16 मिनट में आप इस फोन को 50% ईजी चार्ज कर पाओगे। बात कर लेते हैं फ़ोन के कलर स्क्रीन के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको तीन कलर स्क्रीन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट कलर जो देखने को मिलेगा ब्लू, सेकंड जो मिलने वाला है पर्पल और थर्ड जो मिलने वाला है ग्रे। अब बात कर लेते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 210 ग्राम का वेट देखने को मिलेगा, 8.8 एम एम की थिकनेस है। तो दोस्तों इस फ़ोन को भी आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई हो और इन फोन में से जो भी फोन आपको ज़्यादा बेस्ट लगा हो उस फोन को आप अपनी नीड एंड प्रायोरिटी के हिसाब से कंसीडर कर सकते हो। वीडियो आपको ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स कर देना और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा और थोड़ा सा हमारा भी।